सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज एक नई वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए, बड़ी दमदार वीडियो है और काफ़ी लोगों को काफ़ी समय से इसका इंतजार था। काफ़ी लोग कमेंट भी करते थे कि जो आपकी nexon है उसका आप एक लॉन्ग टर्म रिव्यू दो या यूज़र एक्सपीरियंस वीडियो बनाओ। तो आज समय आ गया है कि इसका जो है लॉन्ग टर्म जो है वीडियो दे दूँ मैं और सारे आपके डाउट्स क्लियर कर दूँ। गाड़ी माइलेज कितना देती है, गाड़ी का परफॉर्मेंस कैसा है, पहाड़ों में गाड़ी कैसी चलती है, गाड़ी की सर्विस कॉस्ट कितनी आती है और गाड़ी के इंजन में या गाड़ी में किसी भी प्रकार का कोई मेरे को आज तक इशू फेस हुआ या नहीं हुआ। तो आज इन सब चीज़ों की बात करेंगे, ठीक है। और आपको डिटेल में पता लग जाएगा कि आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। डीजल इंजन वैसे अगर आप एनसीआर की साइड रहे तो, तो मैं तो मना ही करूँगा, उसके पीछे के भी कुछ रीजन है, वो सब भी इस चीज़ में डिस्कस करेंगे दोस्तों। और ये डीजल इंजन है दो हज़ार अठारह का, दो हज़ार एक्स जेड प्लस वाला मॉडल है। तो उन सब चीज़ों की बात करेंगे कि आपको डीजल बाय करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए या कौन सा वेरिएंट आपको लेना चाहिए, वो सब चीज़ें आज आपको क्लियर हो जाएंगी इस वीडियो में। अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आप लोग सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हो यार, प्लीज़ सब्सक्राइब करो, काफ़ी एफर्ट्स लगते हैं बनाने के लिए, ठीक है। और अपने दोस्तों का शेयर कर दीजिएगा जो इस गाड़ी को लेना प्लान कर रहे हैं, ठीक है। अभी वैसे नई जनरेशन मिलेगी आपको, ये पुरानी जनरेशन वाली है, ठीक है। तो अगर पुरानी आप लेना चाह रहे हो तो आपको सात आठ लाख तक की मिल जाएगी, ठीक है, उससे कम भी मिल सकती है अगर आप गाड़ी की कंडीशन भी डिपेंड करता है बेसिकली। तो चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस गाड़ी के बारे में पूरा डिटेल में। लगभग चार पाँच साल इस गाड़ी को चलाते हुए हमें हो चुका है। मैंने चश्मा लगा लिया क्योंकि सामने धूप पड़ रही थी, तो इस वीडियो में पूरा शेयर करूँगा आपसे। तो सबसे पहली चीज़ है कि हमने ये गाड़ी बाय करी थी मार्च या फरवरी दो हज़ार अट्ठारह को। उस टाइम ये फर्स्ट जनरेशन था और यही वाला मॉडल उस टाइम पे आता था और उस टाइम पे ये टॉप एंड वेरिएंट हुआ करता था एक्स जेड ए, सॉरी उस टाइम पे ये टॉप एंड मॉडल हुआ करता था एक्स जेड प्लस, ठीक है। अभी और भी मॉडल्स ऐड हो गए हैं जैसे x Z A plus optional वगैरह भी ऐड हो गए हैं, उनमें सनरूफ वगैरह भी आ गई, लेकिन उस टाइम पे सबसे टॉप एंड वेरिएंट यही हुआ करता था और उस टाइम पे इस गाड़ी में कोई सनरूफ नहीं आती थी। और इस गाड़ी को लेने के पीछे का रीज़न मैं आपको शेयर करूँगा। बेसिकली हमने ये गाड़ी क्यों ली थी। इस गाड़ी को लेने का पहले कोई प्लान नहीं था। हमारा जो प्लान था दो गाड़ियों में स्टक था, या तो क्रेटा बेस मॉडल या फिर ब्रेजा जेड डी आई, ठीक है। इन दोनों गाड़ी में हम देख रहे थे, तो हमने दोनों गाड़ी देखी, ठीक है। लेकिन जो क्रेटा का बेस एंड वारंट था इसमें काफ़ी ज़्यादा लंबा वेटिंग था और हमें इतना लंबा वेटिंग चाहिए नहीं था क्योंकि एक महीने के अंदर गाड़ी लेनी थी। और जो ब्रेजा थी उसका बेसिकली हमारा जो है एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा, ठीक है। हमारे साथ थोड़े जो सेल्स एग्जीक्यूटिव वगैरह उनसे भी बहस वहस हुई थी, तो इसीलिए हमें फिर वहाँ की जब गाड़ी बेचने से पहले ही वो लोग इतने नखरे कर रहे थे तो गाड़ी देने के बाद तो वो क्या ही सर्विस प्रोवाइड करते, तो इसीलिए हमने ब्रेजा को कैंसिल कर दिया। मैंने ऑलरेडी गाड़ी बुक कर दी थी, पाँच हज़ार रुपये पे कर दिया था, चेक भी दे दिया था मारुति सुजुकी वालों को, ठीक है। और ऑलमोस्ट सब कुछ प्रोसीजर हो चुका था, बस गाड़ी लेनी थी। एक्चुअली होता क्या है कि हम जाते हैं ब्रेजा की टेस्ट ड्राइव लेने के लिए, हमारा प्लान बनता है कि ब्रेजा की टेस्ट ड्राइव लेते हैं। तो मैं, मेरा भाई और मेरे भैया का एक फ्रेंड है, वो आते हैं, हम तीनों जाते हैं टेस्ट ड्राइव लेने के लिए। तो होता क्या है कि मेरा भाई गाड़ी चलाता है और जो भैया आते हैं साथ में मेरे भाई के, वो आगे वाली सीट पे बैठते हैं, ठीक है। तो जो एग्जीक्यूटिव है वो सीधा बड़े रूड तरीके से बोलता है कि भाई सर आगे नहीं आप बैठ सकते, ठीक है। एक कहने का तरीका होता है कि सर आगे अलाउ नहीं है, प्लीज़ आप पीछे बैठ जाइए। आप रूडली, वो सीधा रूडली बोलता है कि भाई सर आप आगे नहीं बैठ सकते और आगे नहीं बैठने देंगे आपको, अलाउ नहीं है, ठीक है। एक वे होता है, स्लैंग होता है कहने का, तो वो बड़े रूड तरीके से उसने कहा, ठीक है। तो हमें बड़ा अजीब लगा यार कि यार ये गाड़ी बेचने से पहले इतनी नौटंकियाँ कर रहे हैं, गाड़ी देने के बाद तो क्या ही करेंगे, ठीक है। तो हमने उस टाइम पे गाड़ी की स्पीड वगैरह टेस्ट की, हमने गाड़ी के 80 की स्पीड पे हाईवे के साइड में कच्चा रोड होता है, वहाँ पे गाड़ी उतार के देखी, क्योंकि कभी भी एक्सीडेंट होगा आपका तो ऑब्वियसली या तो आप गाड़ी में ठुकोगे या गाड़ी रोड से नीचे उतरेगी। तो हमने गाड़ी नीचे उतार के देखी तो उसमें हुआ क्या कि जो गाड़ी का पीछे वाला हिस्सा है ना, गाड़ी ऐसे घूम गई, ठीक है। मतलब ये हिस्सा आप लगा लो यहाँ पे आ गया और गाड़ी फिर निकली। तो बिल्कुल मतलब हमारा दिमाग में बैठ गया कि भाई ये गाड़ी बिल्कुल सेफ नहीं है, और काफ़ी भयंकर वाला डर लगा हमारे को, ठीक है। मैं, मेरा भाई और मेरे जो वो भैया आए थे वो तीनों डर के बोलते भाई नहीं लेनी गाड़ी, ठीक है। उसके बाद क्रेटा, खैर हमने टेस्ट ड्राइव ली, लेकिन क्रेटा का वेटिंग पीरियड बहुत ज़्यादा था तो हम वैसे नहीं उसको वो कर पाए, ठीक है। और तीसरी चीज़ थी कि भाई इस गाड़ी, ये थी लास्ट ऑप्शन, ठीक है, ये था सबसे लास्ट ऑप्शन। और उस टाइम पे क्या था, 2018 में टाटा लेना एक बहुत बड़ा डिसीजन हुआ करता था यार। जब मैं गाड़ी लेने भी जा रहा था तो उस टाइम पे मेरे को लोग बोल रहे यार क्यों तू टाटा ले रहा है, ठीक है, टाटा का बुढ़ापा बेकार होता है, बहुत चीज़ें लोगों ने बोली। मतलब जो लोग साइकिल पे चलाते हैं वो भी मेरे को एडवाइस दे रहे थे कि भाई आप मत लो ये वो। फिर मैंने थोड़ी खुद की रिसर्च करी, खुद की आर एन डी करी, ठीक है। उससे पहले मैं वीडियोज़ वगैरह नहीं बनाता था, बट मेरे को इंटरेस्ट काफ़ी था गाड़ियों में। तो हमने फिर खुद की रिसर्च करी, खुद की आर एन डी करी। उसके बाद हमें पता लगा कि भाई कोई कोई दिक्कत नहीं है। उससे पहले टियागो थी, वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही थी ऑलरेडी इंडियन मार्केट में। तो हमने क्या करा, आँख बंद करके गाड़ी को बुक कर दिया, ठीक है। बुक करने के बाद हमारे को एक महीने के अंदर गाड़ी मिल गई और गाड़ी हमने चलाई, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। आज तक पचपन साठ हज़ार किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है, पचपन हज़ार ऑलमोस्ट चल चुकी है, कभी कोई दिक्कत नहीं आई। कुछ दिक्कतें थी वो भी हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। देखो सबसे पहले क्या है, गाड़ी की जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो बहुत तगड़ी लगी हमारे को, ठीक है। देखो गाड़ी का थर्ड का साउंड ना आप बहुत दूर से ही सुन सकते हो। और गाड़ी लेने के पाँच छः दिन बाद ही क्या हुए, आ, मेरे भाई के जो एक फ्रेंड थे वो गाड़ी लेके चले गए, उनके पास डेटसन रेडिगो है, उस उनकी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी, वो भी आप देख लीजिएगा बटन में। तो वो गाड़ी लेके जाते हैं, उनको शादी में जाना था गुजरात अहमदाबाद, तो वो वहाँ गाड़ी लेके चले जाते हैं। तो होता क्या है, आधी रात को कॉल आता है कि भाई वो डरे हुए थे थोड़ा, ठीक है, मैं समझ गया था कि कुछ हुआ है गलत, तो शायद उनका उनका कुछ एक्सीडेंट वगैरह हो गया और गाड़ी का आगे से बम्पर वगैरह टूट गया और एक जो है इसका अलॉय व्हील टूट गया था। तो माइनर सा डैमेज हुआ था, कोई ज़्यादा नहीं। गाड़ी सीधा डिवाइडर वगैरह में ठुकी थी, एमपी साइड कहीं पे, गुजरात या अहमदाबाद में शायद हुए थे, गुजरात के साइड हुआ था ये, ठीक है। तो उनका रात को कॉल आता है तो गाड़ी वहीं पे वो जमा करते हैं और आ जाते हैं। तो मतलब थोड़ा सा हमें भी बुरा लगा कि नई गाड़ी से, लेकिन दूसरी चीज़ ये रही कि जो वो भैया थे वो हमारे बहुत क्लोज है, तो गाड़ी वाड़ी ऐसी जगह नहीं देखी जाती। मेन हमें उस बंदे की सेफ्टी का कंसर्न था, तो हमने भैया से पूछा कि भैया बच्चे सेफ है, आप सेफ हो? उन्होंने बोला हाँ हम बिल्कुल सेफ है, ठीक है। उन्होंने बोला बच्ची मेरे पीछे वाली सीट पे सो रही थी, वो उठी भी नहीं, ठीक है। और कभी मौका लगा वो वीडियो में आए तो कभी उनसे भी मैं आपका परिचय कराऊंगा। तो इतना तगड़ा बिल्ड था इसका, तो हमें पाँचवें दिन ही छठे दिन ही पता लग गया था कि भाई हाँ गाड़ी हमने सही ले ली है। और भैया ने बोला भाई अच्छा हुआ तूने अपनी गाड़ी दे दी, अगर मैं अपनी गाड़ी लेके जाता तो पूरा परिवार खत्म था, ठीक है। तो पहला तो बिल्ड क्वालिटी का कंसर्न ही हमारा क्लियर हो गया भाई गाड़ी अच्छी ले ली, सॉलिड ले ली।
उसके बाद अगला चीज़ें क्या है कि भाई लोग पूछते हैं माइलेज वगैरह क्या दे रही है, गाड़ी थोड़ी हैवी है तो ऑब्वियसली आपको माइलेज में थोड़ा सा आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप गाड़ी अच्छे से चलाते हो ना, मतलब अगर आप गाड़ी ज़्यादा भगाते नहीं हो, आप नॉर्मल डलाते हो, आइडल ड्राइविंग करते हो जैसे कि मैं करता हूँ, तो गाड़ी सत्रह अठारह उन्नीस बीस का भी माइलेज निकाल देती है, ठीक है, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर आप गाड़ी को माइलेज निकालने के हिसाब से चलाओगे ना, लाइट फुट चलाओगे, तो आपको गाड़ी बीस बाईस का माइलेज देगी, अदरवाइज गाड़ी आपको अट्ठारह उन्नीस बीस के बीच में ही कहीं रहती है। तो मेन क्या है भाई, अगर माइलेज अगर आपको निकालना है ना तो आपको लाइट फुट चलाओगे तो आप अच्छी खासी माइलेज देती है, बीस प्लस भी दे देगी, ठीक है, बाईस तेईस भी निकाल देती है, चौबीस तक भी चला जाता है। लेकिन वो तब अगर आप लाइट फुट चला, लेकिन उसमें फिटिक बन जाती है आपके दिमाग में। अगर आप नॉर्मल चलाते हो तो आपको गाड़ी अठारह उन्नीस दे देगी, ठीक है। और भाई सिटी में इसका माइलेज नहीं है, सिटी में दस ग्यारह बारह, ठीक है, मैक्सिमम तेरह या चौदह मैक्सिमम, उसके ऊपर नहीं जाता कभी, ठीक है। उसके बाद क्या है अगला पॉजिटिव क्या है इस गाड़ी का कि भाई ये गाड़ी जो है ना, इसमें ये प्रॉपर फाइव सीटर है, इसमें पांच बंदे आराम से बैठ के जा सकते हैं, पांच बंदों को कोई दिक्कत नहीं होती। और ना आज तक कभी हमें समस्या हुई। हम इस गाड़ी को अहमदाबाद जब एक्सीडेंट हुआ तो गुजरात से वहीं से वापस गाड़ी को लेके आए थे, तो हमें गाड़ी में बिल्कुल थकान नहीं हुई। दो हज़ार किलोमीटर चलाने पर भी आप इस गाड़ी में थकोगे नहीं, मतलब सेम डे अगर आपकी कैपेबिलिटी, आपकी क्षमता है कि आप दो हज़ार चला सकते हो तो आप थकोगे नहीं और ना गाड़ी थकेगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। आप मतलब लॉन्ग ड्राइव पे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है और आपको बहुत ज़्यादा कंफर्ट मिलता है इस गाड़ी में, क्योंकि सीट्स इसकी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। दूसरा, इस गाड़ी का जो ग्राउंड क्लियरेंस है बहुत ही अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस है, आपको दो सौ नौ एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, तो उबड़ खाबड़ रस्तों में भी कोई दिक्कत नहीं होती, आप गाड़ी कहीं भी घुसा दो, ठीक है, आग बंद करके मैं कहीं भी घुसा देता हूँ इस गाड़ी को, कोई समस्या होती नहीं है, ठीक है। हालांकि हम बहुत प्यार से गाड़ी चलाते हैं। माइलेज की बात क्लियर होगी आपको, ठीक है। ओनर एक्सपीरियंस की बात थोड़ी सी मैंने क्लियर करी कि ये गाड़ी लेने के पीछे का कंसर्न क्या था, मारुति ना लेने के पीछे का कंसर्न क्या था, वो आपको पता लग गया। अब अगली चीज़ है भाई सर्विस कॉस्ट वगैरह। इस गाड़ी का जो है मतलब पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार, मैक्सिमम आठ हज़ार तक चला जाता है, लेकिन इसमें भी एक गोल्ड कूपन वगैरह मिलता है। लेकिन आठ हज़ार मैंने आज तक कभी पे किए नहीं है, क्योंकि हमने एक गोल्ड कूपन वगैरह बनवा रखा है, एक बुक बनवा रखी है। उसमें क्या केस होता है कि आपका जो है सर्विस कॉस्ट वगैरह कम हो जाती है, जैसे कि सर्विस लेबर चार्ज वगैरह आपका दस परसेंट कम हो जाता है, पार्ट्स पे दस परसेंट कम हो जाता है, वो सब चीज़ें हैं। तो मैक्सिमम जो मेरे को सर्विस कॉस्ट इसकी आज तक गई है सबसे मैक्सिमम वो छः हज़ार छः सौ गई थी, ठीक है। उसमें सात हज़ार कुछ का बिल बना था, लेकिन मेरे को जो पड़ी थी लगभग छः हज़ार छः सौ के आसपास ही पड़ी थी, ठीक है। साढ़े छः हज़ार आप सात हज़ार तक मान सकते हो इसकी सर्विस है। और दो सौ रुपये की मिलती है वो बुकलेट, वो ले लीजिएगा भाई, कंपनी वाले खुद ही बोलते हैं ले लो, तो वो आपको लेनी चाहिए, ठीक है। तो ये है इसका अगला चीज़। उसके बाद अगला है भाई सर्विस सेंटर वालों का बिहेवियर। तो भाई ये एक बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। सर्विस सेंटर वालों का जो बिहेवियर है, मतलब अम्बाला में तो थोड़ा ठीक है, लेकिन मैंने बाहर एक दो जगह गाड़ी की सर्विस वगैरह <laughs> कराने का सोचा तो भाई मेरे को बिहेवियर बिल्कुल बढ़िया नहीं लगा। वो वाली फील आती है सरकारी दफ्तर में आप चले गए हो ना और आप वहाँ पे रिक्वेस्ट कर रहे हो कि भाई कर दो कर दो। सुबह जाते हैं, शाम को गाड़ी मिलती है। <laughs> सुबह आप नौ दस बजे चले जाओ, नौ बजे सर्विस सेंटर खुल जाते हैं इनके, आप सुबह नौ बजे जाओ आपको गाड़ी मिलेगी रात को शाम को मतलब वही चार पाँच छः बजे, ठीक है। मतलब क्विक सर्विस वाला कोई सीन नहीं है, आपको वेट ही करना पड़ेगा, ठीक है। और क्या क्या है कि आपको बोल बोल के काम कराना पड़ता है गाड़ी में, ठीक है। ये नहीं कि भाई गाड़ी दी आपने फटाफट इंजीनियर लगा और शुरू हो गया, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। मे बी अभी थोड़ा थोड़ा इंप्रूव हो रहा है, लेकिन अभी भी उतना इंप्रूव नहीं हुआ जितना इंप्रूवमेंट की जरूरत है। तो इन्हें बाकी गाड़ियाँ इनकी एक नंबर है, ज़बरदस्त गाड़ियाँ हैं, अल्ट्रोज ले लो, हैरियर ले लो, टियागो ले लो, ठीक है, सफारी ले लो, लेकिन मेन इन्हें काम करना चाहिए कहाँ पे, इन्हें मेन काम करना चाहिए अपनी सर्विस में, ठीक है। जो सर्विस एडवाइसर है ना भाई, वो मतलब पाँच में से मैं उनको ढाई स्टार दूंगा बस, दैट्स इट, ठीक है। आप समझ जाओ कैसी सर्विस है। अब देखो इसका इंटीरियर मेरे को इतना ज़बरदस्त लगता है ना, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। इसका इंटीरियर इतना ज़बरदस्त लगता है ना कि बैठने में बैठने में ना ऐसा लगता है कि भाई आप किसी बहुत ही महंगी गाड़ी में बैठ गए हो, ठीक है। ये देखो कितना ज़बरदस्त है, तो पूरा अल्टीमेट फील आता है इसमें बैठ के ना। और गेट भी इसके ना जो डोर है ना वो भी काफ़ी तगड़े हैं, ठीक है। अब मैं बताऊँ, इस गाड़ी को मैं ले गया हूँ लगभग को हिमाचल में भी लेके गया हूँ, मतलब मैं सरका घाट की साइड इस गाड़ी को लेके गया था, हमीरपुर वगैरह। तो मेरा फ्रेंड वहाँ पे एक रहता है, विशाल ठाकुर नाम है उसका, तो उसकी शादी में हम गए थे इस गाड़ी को लेके। तो यहाँ से 300 किलोमीटर लगभग उसका घर पड़ा था, 300 जाना 300 आना। और पहाड़ों में क्या होता है ना, जो रोड से ना नीचे घर होते हैं काफ़ी। अब तो वहाँ पे सड़क बन गई है पक्की, लेकिन उस टाइम पे क्या था, बिल्कुल कच्ची सड़क थी, बड़े मोटे मोटे पत्थर थे। तो वहाँ पे पापा डर रहे थे गाड़ी, बोलते यार नहीं निकलेगी, बट मैं वहाँ भी उस गाड़ी को ले गया था। बहुत आराम से गाड़ी चढ़ी, बहुत आराम से उतरी, ठीक है। वहाँ पे बोलेरो जैसी गाड़ी भी जो है रियर व्हील स्पिन कर रहा था, थोड़ा बहुत इसका भी कर ही रहा था, ठीक है। हालांकि बोलेरो इससे बहुत ज़्यादा कैपेबल है क्योंकि रियर व्हील ड्राइव है, लेकिन मेरे हिसाब से मेरे को गाड़ी सही लगी। और अगर मैं कोई हल्की गाड़ी ले जाता तो शायद दिक्कत हो सकती थी, बट मेरे को इसमें ऐसा कोई सच दिक्कत नहीं लगा। इसमें एक दिक्कत मेरे को लगी है कि जो इसका पिलर है ना भाई, ये वाला जो ए पिलर है ना भाई, ये बहुत ज़्यादा मोटा है यार। सेफ्टी अच्छी करने के चक्कर में ना ये इतना मोटा कर दिया ना कि इसमें एक बहुत भयंकर वाला ब्लाइंड स्पॉट बन जाता है। और इस साइड मतलब अगर आप इस साइड खड़े हो ना गाड़ी के, अगर आप यहाँ पे गाड़ी है और इधर वाला कई बार बंदा दिखता नहीं है, और हो सकता है चांसेस रहते हैं कि मतलब एक्सीडेंट वगैरह होने के। पहाड़ों में ज़्यादा मेरे को ये फील हुआ, क्योंकि पहाड़ों में क्या था, जब मैं गाड़ी लेके गया था तो मैं सीट बिल्कुल आगे करके उसके बाद इस गाड़ी को जो है ड्राइव कर रहा था। अगर मैं पीछे करता हूँ तो उसमें मेरे को दिक्कत हो रही थी, लेकिन सीट आगे कर रहा था बिल्कुल, तब जाके गाड़ी ड्राइव कर रहा था। अदरवाइज जिस डायरेक्शन में प्लेन्स में गाड़ी चलाता हूँ, अगर उसी जगह पे बैठ के चलाऊँ तो मेरे को थोड़ी दिक्कत हो रही थी। देखो फ्रंट की जो लुक है ना भाई, इसकी जो हेडलैम्प का जो थ्रो है ना, इस वाले मॉडल का बहुत सही है, ठीक है, काफ़ी अच्छा खासा थ्रो मिलता है। फॉग लैम्प्स भी इसमें क्या आपको क्या है, जैसे आप स्टीयरिंग मूव करोगे ना, अगर इस साइड को मूव करोगे तो इधर वाला फॉग लैम्प जल जाएगा, उस साइड मूव करोगे तो उधर वाला आपको फॉग लैम्प मिल जाएगा। मतलब डायरेक्शन के हिसाब से जो इसका फॉग लैम्प काम करता है, ठीक है। बाकी जो इसका बम्पर है ना भाई, बहुत रगड़ लगता है, ठीक है, इसका बम्पर बहुत ज़बरदस्त लगता है और मतलब लगता है कि भाई कोई तगड़ी चीज़ है। देखो लोहा इसका ना फील होता है भयंकर वाला, ठीक है। बट हाँ कहीं कहीं पे ना इस गाड़ी में देखो थोड़ी थोड़ी ना रस्टिंग दिखी है मेरे को, ठीक है। ये देखो यहाँ पे हल्की सी रस्टिंग दिखी है मेरे को, यहाँ पे हल्की सी रस्टिंग आ रही है, यहाँ पे आ रही है, इधर, मतलब कहीं कहीं पैनल्स पे ना रस्टिंग दिख रही है, कहीं कहीं पे रस्टिंग दिख रही है। और मुझे एज सच कोई मेजर रस्टिंग इसमें कहीं दिखी नहीं, ठीक है। वहाँ पे बस एक दिखी है, और बूट में देख लेता हूँ मैं कहीं रस्टिंग है क्या, मुझे वैसे आज तक दिखी नहीं है कहीं पे रस्टिंग, ठीक है।
हाँ और कहीं पे बस एक ये है थोड़ा सा नट वाला, ठीक है, ये तो बेसिक है, ये तो हो जाता है कहीं पे भी। और बाकी पूरी गाड़ी पैनल में कहीं कोई रस्टिंग रुस्टिंग कुछ ही नहीं है, ठीक है। और ये बूट स्पेस भी भाई इसका बहुत बढ़िया है, साढ़े तीन सौ लीटर का लगभग, साढ़े तीन सौ लीटर का लगभग इस गाड़ी में आपको बूट स्पेस मिल जाता है। और यहाँ पे नीचे ना आपको ये व्हील भी मिल जाता है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है ना भाई, सबसे बेस्ट चीज़ मुझे क्या लगी, जैसे और कंपनी क्या करती है छोटा <laughs> व्हील देती है, लेकिन इसमें ना मेरे को दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह वही जो गाड़ी के साथ मिलता है ना वही सेम एग्जैक्ट टायर मिला। तो ये वाला जो टायर है ना ये मेरे पीछे वाले इसमें टायर में था, लेकिन मैंने इसको अब स्टेपनी में डाल दिया क्योंकि ये टायर ना फूल गया था भाई, ठीक है। और ये है स्टेपनी वाला टायर, देखो बिल्कुल नया पड़ा है। एक चीज़ और मेरे को इसमें क्या लगती है, देखो जो पीछे वाला जो शीशा है ना इसका, रियर वाली जो इसकी विंडशील्ड है वो थोड़ी सी छोटी लगती है, ठीक है। और पीछे जो बंदा बैठता है ना, मतलब स्पेस वाइज कोई कमी नहीं है गाड़ी में, ठीक है। आप तीन की जगह चार बंदे बैठा लो, इतना स्पेस है गाड़ी में। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है, बंदे की पोजीशन थोड़ी नीचे रहती है तो ये एयर ही कम फील होता है, ठीक है। ये थोड़ा सा मेरे को इसमें लगा। बाकी स्पेस में लेग स्पेस वगैरह में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। गेट इसके इतने बड़े हैं ना भाई, इतने हैवी है ना कि हल्का सा वो करो ना अपने आप ही चले बंद हो जाते हैं। बाकी की तरह नहीं कि आपको जोर से बंद करने पड़ते हैं। तो मैं हल्का सा करता हूँ ना बस, तो ये अपने आप चला जाता है, अपने आप बंद हो गया, ठीक है। और खुलते भी काफ़ी ज़्यादा हैं डोर ना इसके, बाकी ऑलमोस्ट 90 डिग्री जैसी खुल जाती हैं इसके। देखो तो इसमें एक चीज़ और है, देखो इसका ना एक, एक बार पीछे से भी भाई से लगी थी गाड़ी है, ठीक है। तो ये देखो पीछे इसमें क्या है, बुलेट वाले ने मारी थी, जो आर्मी वाली की बुलेट होती है ना, तो सरकारी बुलेट आपने देखी होंगी, इसमें दोनों तरफ डिग्गी वगैरह होती है लोहे की, और पूरी तगड़ी बिल्ड वाली <laughs> बाइक होती है उनकी पुराने वाली। तो वो बाइक इसमें यहाँ पे लगी थी। तो इसमें देखो यहाँ पे हल्का सा स्क्रैच आया था, ये उस टाइम का है 2018 में लेते ही आ गया था ये। और ये इसकी जो एक्सेसरीज है ये थोड़ी सी महंगी आती है, लेकिन भाई सिर्फ इसका ना ये टूटा यहाँ से, ठीक है। ये मेरे ख्याल में ग्यारह बारह सौ रुपये की थी, लेकिन इनकी एक्सेसरीज भी ना भाई पाँच साल में आज तक ना कोई रंग उतरा, ना फेड हुई, ना जंग लगा, इतनी ज़बरदस्त एक्सेसरीज है इसकी। लोग बोलते हैं ना क्या फ़ायदा होता है कंपनी में लगवाने से और इसमें लगवाने से, तो ये फ़ायदा होता है कि पाँच साल में भी आपकी ऐसी चमकती है। अगर कपड़ा मार दूंगा ना अभी भी ऐसी एज इट इज़ चमकी हुई है, ठीक है। लेकिन अगर बाहर से हमने लगवा लिया था टियागो में, उसका भाई ऐसा हाल हो गया, सारे में जंग लग गया। ये क्रोम क्या है, ये वाली भी क्रोम, ये भी क्रोम, ये सारा पूरा पैनल, इवन ये वाला भी, ये पार्ट ऑफ एक्सेसरीज था। और यहाँ पे भी एक पूरी स्ट्रिप थी क्रोम की एक्सेसरीज से, लेकिन जब एक्सीडेंट हुआ तो वो स्ट्रिप जो एक्सेसरीज होती है वो कवर्ड नहीं होती इंश्योरेंस में, तो इसलिए वो उसका हमारा नुकसान हो गया, वो दो ढाई हज़ार की थी, फिर हमने लगवाई नहीं, ठीक है। और ये देखो पूरी साइड में भी, और ये वाले भी ना टाटा के थे, ठीक है, ये भी पूरे क्रोम वाले हैं, और ये मतलब काफ़ी महंगे आते हैं, ये ढाई हज़ार रुपये के चार आते हैं। तो मेरा ड्राइवर साइड का उड़ गया कहीं पे <laughs> तो मैंने दोबारा डलाने की हिम्मत ही नहीं, क्योंकि मैंने बोला यार एक दे दो, वो एक देने के लिए मान नहीं, मान नहीं रहे हैं, और चारों हम ले नहीं सकते, ठीक है, क्योंकि चारों का करेंगे भी क्या, तीन फिर वेस्ट हो जाएंगे। तो एक सिंगल नहीं मिलता, ये चारों ही मिलते हैं आपको। थोड़ा सा ये बस अगर आप लगवा रहे हो ना एक्सेसरीज कंपनी से, इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि अगर एक गुम हो गया तो आपके चारों पूरा सेट खराब, ठीक है।
टायर देख लो भाई, इसके पचपन हज़ार ऑलरेडी चल चुके हैं, लेकिन अभी भी अच्छी खासी कंडीशन है। पीछे वाला तो नया ही है, बिल्कुल स्टेपनी वाला है, लेकिन आगे वाले में लगभग बीस परसेंट तक या पंद्रह परसेंट तक टायर बचा हुआ है। तो लगभग अभी दस हज़ार तक इस टायर चल सकते हैं अगर अच्छे से चलाऊंगा तो, ठीक है। गुड ईयर के टायर मिलते हैं, अब ब्रिजस्टोन वगैरह के भी आ रहे हैं। एक बार अंदर दिखाता हूँ कितना स्पेस है, काफ़ी अच्छा तगड़ा लेग स्पेस आपको मिल जाता है। रियर में एसी वेंट वगैरह मिलते हैं, लेकिन ये क्या है सिर्फ ब्लोअर थे, अब आपको एसी वेंट भी मिलने लगे, लेकिन पहले सिर्फ आपको ब्लोअर मिलता था, आगे की हवा खींच के पीछे फेंकता था, ठीक है। बस देखो जो कि भाई ये थोड़ा सा मतलब क्या है, पीछे आपकी जो पोजीशन है आपको बस <laughs> गर्दन गर्दन आपको यहाँ पे रहती है, बाकी पूरा हिस्सा नीचे हो जाता है। तो ये चीज़ जिसकी मैं बात कर रहा था, तो इसीलिए क्या है अब मेरे को देखो इतना बस पोर्शन मिल रहा है एयर के लिए, ठीक है मेरा। और बाकी में क्या होता है, यहाँ पे अगर आपका मुँह है तो पूरा आगे और पीछे भी ग्लास होता है, लेकिन यहाँ पे ये पैनल आ जाता है और यहाँ पे ग्लास आ जाता है। तो ये चीज़ें हैं, आपको ये चीज़ देखनी है अगर आपको इससे दिक्कत ना हो। वैसे मुझे कोई दिक्कत हुई नहीं है क्योंकि मैं बैठा ही इसमें पीछे एक दो बार हूँ। फाइनल कंक्लूजन की गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, तो भाई nexon देखो अपने प्राइस सेगमेंट को जस्टिफाई करती है, बहुत ही ज़बरदस्त गाड़ी है, ठीक है। पहाड़ों में भी तगड़ा परफॉर्मेंस है गाड़ी का, आपको मल्टीपल ड्राइव मोड्स भी मिल जाते हैं। अगर आपको माइलेज निकालना है सिटी मोड पे रखो, इकोनॉमी मोड पे रखो, अगर आपको पावर चाहिए आप स्पोर्ट्स मोड पे रखो, ठीक है। बाकी दो वीडियो मैंने और बना रखी है इसकी पॉजिटिव और नेगेटिव की, वो वो प्रॉपर आप दोनों वीडियो देख लीजिएगा मेरे चैनल पर जाके। Tata Nexon negatives and Tata Nexon positive, दस दस पॉजिटिव नेगेटिव बताए मैंने, ठीक है। एक वीडियो में इतना कोई बताना पॉसिबल नहीं हो पाता, तो इसलिए मैंने उनकी एक डेडिकेटेड वीडियो बना दी थी। बाकी इसमें मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा था, मेरे को आज तक कोई कभी दिक्कत हुई नहीं है, ठीक है। एक और इसका मैं पार्ट बनाऊँ क्योंकि और भी बहुत चीज़ें जो आपसे शेयर करनी है, वीडियो बहुत लंबी हो जा रही है तो सारा कुछ इसमें नहीं कवर हो पाएगा। और भी चीज़ें जो मेरे को आपसे शेयर करनी है वो मैं आपको अगली वीडियो में शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो ये सारा था इस गाड़ी के बारे में। और एक चीज़ भाई, मतलब पांच बंदे जब बैठ के चलते हैं तो आपको कोई समस्या इस गाड़ी में होती नहीं है। गाड़ी में आपको अच्छी खासी पावर मिलती है, अच्छी खासा टॉर्क मिलता है। अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा टॉर्क है इसमें दो सौ साठ एन एम का मिलता है। एक एक्स वी थ्री डबल आती है उसमें इससे ज़्यादा मिलता है तीन सौ एन एम। अदरवाइज इससे ऊपर के सेगमेंट की गाड़ी जैसे किया सेल्टोस वगैरह, क्रेटा वगैरह, उसमें भी इससे कम ही मिलता है, दो सौ पचास एन एम मिलता है उसमें, इसमें आपको दो सौ साठ मिल जा रहा है, ठीक है। तो टायर साइज भी आपको काफ़ी तगड़ा मिलता है इसमें, ठीक है। दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह का आपको टायर मिल जाता है, तो टायर बहुत चौड़ा है भाई, ग्रिप बहुत तगड़ी है, गाड़ी हाई स्पीड में बहुत सही चलती है। आप इसको एक सौ अस्सी एक सौ नब्बे भी मैं लेके गया हूँ एक बार, सिर्फ एक ही बार लेके गया हूँ, उसके बाद मैंने कभी ये गाड़ी नब्बे से ऊपर नहीं चलाई, ठीक है। तो गाड़ी आराम से एक सौ नब्बे तक भी चले जाती है, उससे ऊपर भी जा सकती है मे बी, ठीक है। बट मैंने कभी ट्राई किया नहीं उससे ऊपर, आपको मैं रियलिटी बताऊं, मे भी हो सकता है और लोगों ने भी किया होगा। एक सौ अस्सी नब्बे नॉर्मल है, इसके लिए आराम से चली जाएगी। और हाई स्पीड पे भी आपको बिल्कुल डर नहीं लगता है, मुझे बिल्कुल डर नहीं लगा था गाड़ी जब डेढ़ सौ एक सौ साठ सत्तर भी चल रही थी, मुझे कोई डर नहीं लगा इस गाड़ी में। और सौ एक सौ बीस में तो इसका पता ही नहीं लगता कि गाड़ी चल भी रही है, ठीक है। बहुत अल्टीमेट है, बहुत ज़बरदस्त चलती है, ठीक है। पावर बहुत तगड़ा मिल जाता है और कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी में, ठीक है भाई। बाकी एक शेयर करना चाहूँगा, एक बार मेरे से ना इस गाड़ी में भाई से मतलब डीजल की जगह पेट्रोल डल गया था, उसकी मैं अलग ही स्टोरी बना बताऊंगा आपको कभी, ठीक है। अलग वीडियो बना दूंगा उसके लिए, तो उसमें आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। अभी के लिए तो आई थिंक मैंने सारा कुछ कवर ही कर दिया है, ठीक है। फिर भी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्त के शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
सो भाई देखो चलाने में क्या है ना, इकोनॉमी मोड में थोड़ा सा मतलब गाड़ी में ऐसा लगता है कि पावर कम है, बट ऐसा भी नहीं लगता कि बहुत ही कम है, बट हाँ लैग फील होता है। लेकिन स्पोर्ट्स मोड और सिटी मोड में ना भाई गाड़ी पंजा दबाती गोली हो जाती है। स्पोर्ट्स मोड में आप पंजा दबाओगे ना गाड़ी हवा से बातें करेगी, सौ कब पहुंच जाएगी पता नहीं लगेगा आपको, इतना बढ़िया पिकअप है।